Welcome crypto users, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। वीडियो शुरू करने से पहले सबसे पहले तो आप सभी को यार हैप्पी होली। होली के इस रंगों के त्यौहार की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन भी ऐसे ही रंगों से भर जाए और आपके जीवन में भी ऐसी खुशियाँ आए और इस होली के शुभ अवसर पर आप भी यार क्रिप्टो मार्केट में करोड़पति बन के निकले, यही शुभकामनाओं के साथ आ, आज का वीडियो शुरू करते हो। जल्द ही होली के बाद आफ्टर होली Shiba Inu अपना असली रंग, असली रैली दिखाएगा, क्योंकि अभी पिक्चर बाकी है पूरी। अगर फिल्म हम देखें तो आज मैं आपको एक स्क्रिप्ट बताने वाला हूं कि किस टाइप से Shiba Inu यहां से मूवमेंट करने की तरफ जा रहा है और कैसे मार्केट में संकेत मिल रहे हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आपको एक डायरेक्शन डेफिनेटली मिलने वाला है। एंड तक वीडियो वॉच करना और चैनल पसंद आए तो सब्सक्राइब करे बगैर नहीं जाना। Shiba Inu के बारे में क्या सोचते हैं कमेंट्स में ज़रूर लिखना। वर्तमान में अगर आप देखें तो चार जीरो के साथ सत्ताईस के आसपास मार्केट पड़ा है। एक ही रेंज में मार्केट घूम रहा है, किसी भी टाइप की मूवमेंट यहाँ पर देखने को नहीं मिली है। अगर एक चीज़ गौर करें तो यहाँ पर मार्केट डाउन हुआ था, जैसे ही बायर एक्टिव हुए मार्केट को इसी रेंज में घुमा दिया। यहाँ पर अब सेलिंग पूरी तरीके, मतलब बाइंग सेलिंग पूरी तरीके से ना के बराबर हो गई है, क्योंकि जिन लोगों को एंट्री लेने थे वो ले चुके हैं। बहुत सारे अभी भी पैनिक हो रहे हैं, एंट्री वगैरह कुछ नहीं ले रहे हैं, ना ही सेल कर रहे हैं। मार्केट एक ही रेंज में घूम रहा है यहाँ से लेके यहाँ तक। लेकिन इन सब के बीच बिटकॉइन ने थोड़ा सा पंप दिखा दिया है। मार्केट चार पाँच परसेंट एक दिन में इंक्रीज हो जाता है, सिक्सटी सेवन थाउजेंड डॉलर तक पहुंच जाता है, जहां पर चौंसठ हज़ार डॉलर तक पहुंच गया था मार्केट। उसके बाद मार्केट कम बैक करता है। बिटकॉइन में यही रैली आपको बार बार देखने को मिलेगी। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो यहाँ पर इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं, क्योंकि बिटकॉइन में लिक्विडिटी हाई होती है, तो अप एंड डाउन ज़्यादा ही वहाँ पर चलेगा। अब आप सोच रहे होंगे कि बिटकॉइन जब चार परसेंट बढ़ा तो शिबा क्यों नहीं बढ़ा। देखिए, शिबा इसलिए नहीं बढ़ा, शिबा में ट्रेडिंग कब होती है? जब मार्केट पंप करता है, मार्केट में अच्छे खासे करेक्शन होते हैं तब जाके शिबा बढ़ता है। लेकिन बिटकॉइन एक ऐसा कॉइन है जिसमें लिक्विडिटी हाई होती है, यहाँ पर लोग ट्रेडिंग करने आते हैं, वॉल्यूम भी यहाँ पर जनरेट होता है, तो लोग इंट्राडे शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग करते हैं यहाँ पर। तो इस कारण से बिटकॉइन इतना पंप और करेक्शन यहाँ पर ले रहा है। अगर यहाँ पर आज की कंडीशन में देखें तो मैं बोल रहा हूँ कि पिक्चर अभी बाकी है। ये इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि Shiba Inu को अगर हम देखें तो मार्केट में काफ़ी ऐसी न्यूज़ चल रही है। अगर आप देखें तो तीन सौ से चार सौ परसेंट का जो करेक्शन यहाँ पर आया था उसको देखते हुए, उस करेक्शन के बाद तीन सौ परसेंट की रैली के बाद मार्केट नीचे नीचे डाउन होता चला गया। अब यहाँ पर डाउन होने के बाद आप एक चीज़ गौर कर रहे हैं तो मार्केट इस रेंज में काफ़ी दिनों तक रुका, इस रेंज में काफ़ी दिनों तक रुका, मार्केट यहाँ से नीचे नहीं जा रहा है। भैया तीन सौ परसेंट की रैली थी तो फिर उतर जाना थी, मार्केट को वापस इसी रेंज में फंस जाना था, इस रेंज में यही चार पाँच जीरो के आसपास, लेकिन मार्केट यहीं पर रुक गया। ये बताता है कि कहीं ना कहीं बायर वापस एक्टिव हो गए हैं और प्राइस को ऊपर की तरफ धकेल रहे हैं या फिर यहाँ पर एंट्री ले रहे हैं। दो चीज़ें हैं।
अब यहाँ पर सवाल आता है, अगर इस आर्टिकल को देखें तो इसमें बताया गया है कि Shiba Inu यहाँ से थोड़ा सा करेक्शन नीचे की तरफ ले सकता है, लेकिन ये गिरावट धीमी गति से होगी। ये अन्य इन्वेस्टरों को ध्यान रखना है कि ये मात्र 30% 25% तक मार्केट और गिर सकता है, जिसमें बताया गया है कि मार्केट 17 तक चार जीरो के साथ 70 के आसपास, 17 के आसपास आ सकता है मार्केट। उसके बाद ये गिरावट रुक सी जाएगी और बड़े करेक्शन यहाँ पर ऊपर की तरफ रेंज में देखने को मिलेंगे आपको, ये बताया गया है। तो यहाँ पर सवाल ये उठता है कि आखिर क्यों गिरेगा और इसके बाद रैली क्यों आएगी। इस चीज़ को अगर हम गौर करें तो पिक्चर अभी बाकी है, बड़े तूफान आना अभी बाकी है। इसके पीछे रीज़न क्या है? इसके पीछे सिंपल सा रीज़न है Shiba Inu का बढ़ना, क्योंकि अगर आप देखें तो बिटकॉइन ने अभी जो पंप है वो दिखाया नहीं है। आफ्टर हाल्विंग बिटकॉइन बड़े पंप दिखा सकता है, तो मार्केट अच्छे मूवमेंट के साथ ऊपर बढ़ेगा। यहाँ पर एक करेक्शन मार्केट ने लिया है। मार्केट करेक्शन लेने के बाद अगर सस्टेन कर रहा है, इसका मतलब मार्केट में बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है ऊपर बढ़ने की, संभावनाएं बहुत ज़्यादा है, अन्यथा मार्केट रेगुलर बेस पर नीचे की तरफ जाता। अब संभावनाएं क्यों है, इसके ऊपर बात करें तो संभावनाएं इसलिए है क्योंकि बिटकॉइन की हाल्विंग आना है और आफ्टर हाल्विंग बुल रन के एक्सपेक्टेशन यहाँ पर बन रहे हैं। तो ये दो वजह रहेगी जिस कारण से बायर काफ़ी एक्टिव होंगे, काफ़ी क्रिप्टो में पैसा आएगा, हर क्रिप्टो करेंसी में पैसा लगाया जाएगा और बिटकॉइन जैसे कॉइन और सभी कॉइन खरीदे जाएंगे। इस कारण से आफ्टर हाल्विंग बुल रन के चक्कर में लोग इन्वेस्टमेंट करेंगे। और देखिए, बुल रन तो एक शब्द है, बुल रन हम लोग ही क्रिएट करते हैं, इन्वेस्टर ही क्रिएट करते हैं। बुल रन क्या होता है, बुल रन कैसे बनता है? बुल रन ऐसे बनता है जब ज़्यादा बायर यहाँ पर एक्टिव हो जाते हैं, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आता है तो वो बुल रन हो जाता है, क्योंकि मार्केट ऊपर की तरफ बढ़ता है। अब आफ्टर हाल्विंग ऐसा कहते हैं, सप्लाई आधी होने से पैसा तेज़ी से बनता है, तो ऐसे में सब लोग पैसा लगाते हैं, तो वही कि सब लोग पैसा लगाएंगे तो बुल रन स्टार्ट हो जाएगा। और यही चीज़ें हैं, क्योंकि सब एक ही माइंडसेट के साथ सोचते हैं तो ऑब्वियसली मार्केट से पैसा बनता है, चाहे स्टॉक मार्केट हो क्रिप्टो मार्केट हो। तो यहाँ पर भी वही चीज़ें हो रही है, मार्केट एक ही रेंज में सोचा जा रहा है, एक ही टाइप से इन्वेस्टर सोच रहे हैं और उसी टाइप से यहाँ पर जो करेक्शन अभी आया था वो भी इसी कारण से हुआ है। अब पिक्चर क्यों बाकी है, क्योंकि अगर आप देखोगे यहाँ से ऊपर करेक्शन आने के और भी कई रीज़न हैं। तो एक तो बोल रहे हैं, दूसरा है कि आपका देखो तो इथेरियम को स्पॉट ईटीएफ, इथेरियम का स्पॉट ईटीएफ की परमिशन भी जल्दी यहाँ पर मिलना है, तो वो भी मार्केट में पंप दिलवाएगी, क्योंकि दस हज़ार डॉलर तक इथेरियम का प्रदर्शन पहुँचने का है, प्राइस पहुँचने का है, ऐसे एक्सपर्ट प्रेडिक्ट यहाँ पर लगा रहे हैं।
और इसके अलावा मार्केट में देखें तो काफ़ी ऐसी न्यूज आ रही है जैसे कि व्हील्स की एक्टिविटी। इसके अलावा देखें तो मार्केट में Shiba Inu के जो अपकमिंग प्रोजेक्ट है वो भी बड़ा रोल यहाँ पर निभा रहे हैं, जिसमें कुसामा ने हाल ही में अभी प्ले टू अर्न, मेटा और बहुत सारे ऐसे कॉन्सेप्ट वेब थ्री वगैरह लॉन्च करे हैं। इन सभी बातों को अगर हम समग्र तौर पर देखें तो मार्केट को बूस्ट करवाने की दिशा में ये सभी काफ़ी रोल, बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं। ऊपर से बर्निंग, क्योंकि बर्निंग भी धीरे धीरे ही सही अगर बड़े स्तर पे यहाँ पर हो जाती है तो शिबा की एक दो तीन जीरो यहाँ पर क्रॉस कर सकती है। प्राइस एक दो तीन जीरो यहाँ पर छोड़ते हुए एक सेंट तक पहुँच सकती है, एक रुपये तक पहुँच सकती है। अगर ऐसा ही चलता रहा और बर्निंग बड़े स्तर पे यहाँ पर हो जाती है, ट्रिलियंस ऑफ बर्निंग यहाँ पर हो जाती है, तो एक डॉलर तक भी Shiba Inu पहुँच सकता है, बट उसके लिए बर्निंग बड़े पैमाने पर यहाँ पर करनी पड़ेगी। अब अगर मार्केट में इस टाइप की न्यूज़ को हम और देखें तो यहाँ पर बताया गया है कि रैली के बाद इन्वेस्टरों का ध्यान बेसिकली शिबा के गिरने पर लग रहा है, क्योंकि थोड़ा और करेक्शन यहाँ से आ सकता है और प्राइस सत्रह तक पहुँच सकती है चार जीरो के साथ। इसके बाद उच्च सीमा पुनः प्राप्ति यहाँ पर हो सकती है। आश्चर्य की बात यहाँ पर नहीं होगी कि Shiba Inu की कीमत इस स्तर से ऊपर चली जाए और एक रेंज यहाँ पर बनती हुई दिखाई दे जो कि अच्छे खासी ऊपर की दिशा में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। फिर ये आगे कहते हैं कि ये बढ़त ऐसे ही चलती रहेगी और बाजार की जो व्यापक भावना है उसके अनुरूप तेज़ी बने रहेगी और यहाँ से मार्केट एक बड़े करेक्शन के साथ बड़े पंप यहाँ पर हिट मार सकता है। हालांकि क्रिप्टो मार्केट है गाइस, नीचे भी जा सकता है, कुछ भी हो सकता है क्रिप्टो मार्केट में, तो आप अपने बिहाफ पर रिसर्च करने के बाद ही इन्वेस्टमेंट करें। ये कोई क्रिप्टो एडवाइस नहीं है, मेरी पर्सनल एडवाइस है, आप अपने हिसाब से रिसर्च एक बार ज़रूर कर लें। लेकिन जिस टाइप से मार्केट में न्यूज़ चल रही है कि ये पिक, आ, मतलब एक तूफान आने से पहले की शांति है और इस कारण से लोग यहाँ पर एंट्री, बहुत समझदार लोग ही एंट्री ले रहे हैं। बहुत सारे अभी भी जब Shiba Inu पंप करेगा उस बीच एंट्री लेंगे और वो समय उनके लिए कोई ख़ास नहीं रहेगा। लेकिन इस बात को हर कोई नहीं समझता यार, और मार्केट में वही चीज़ें वही गलती करते रहते हैं। लेकिन अगर ओवरऑल देखें तो मार्केट रुक सा गया है, तो ये कहीं ना कहीं थोड़ी गिरावट के बाद ऊपर की दिशा में ही जाएगा और सब चीज़ें पॉजिटिव यहाँ पर चल रही है, तो सब चीज़ें तो है हमारे साथ, तो ऐसे में हम क्यों नहीं इन्वेस्टमेंट करें। इन्वेस्टमेंट के साथ अगर कम पैसा भी लगाते हैं और इसके अलावा फ्लो की जैसे कॉइन में भी थोड़ा बहुत इन्वेस्ट कर देते हैं तो भी आपका जो है पोर्टफोलियो थोड़ा मॉडिफाई हो जाएगा और उससे आपके जो रिस्क है वो कम हो जाएगा और इन्वेस्टमेंट सेफ आपका हो सकता है, क्योंकि अलग-अलग कॉइन में आपने इन्वेस्ट कर दिया तो मीम टोकन दो तीन ले लो, उसके बाद आप दूसरे कॉइन में भी इन्वेस्ट कर सकते हो, Top 10 जो आपको ठीक लगता है उनमें। तो I hope यार Shiba Inu से आपने इस वीडियो से बहुत कुछ सीखा होगा। चैनल सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना और ओपिनियन लिखना अपना कमेंट्स में, क्या सोचते हैं शिबा के बारे में। नमस्कार।